नमस्कार, आप सभी का स्वागत करते हैं बिहार समाचार में। जानेंगे आज दिन भर की छोटी एवं बड़ी खबरें। तो खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर डाल लेते हैं। तो आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। जातीय गणना के सभी आंकड़े सार्वजनिक होंगे, नीतीश कुमार बोले बिहार पूरे देश में रोल मॉडल बनेगा। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। वहीं आपदा से लेकर और बड़ी खबर निकल के आ रही है, लालू यादव जेल जाएंगे या नहीं, सुप्रीम कोर्ट से सीबीआई बोली बैडमिंटन खेल रहे हैं आरजेडी अध्यक्ष, सुनवाई टली। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। वहीं आपदा से लेकर और बड़ी खबर निकल के आ रही है, इंडिया गठबंधन के संयोजक पर नीतीश ने काटी लालू यादव की बात, जानिए क्या कहा, बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से। वहीं आपदा से लेकर और बड़ी खबर निकल के आ रही है, पटना समेत कई जिलों में भारी बारिश, आज भी मौसम विभाग का ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। वहीं आपदा से लेकर और बड़ी खबर निकल के आ रही है, नीतीश ने टाला राज्य भवन से टकराव, वीसी नियुक्ति का विज्ञापन सरकार ने वापस लिया, राज्यपाल ही करेंगे तैनाती। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। तो ये थी सुर्खियां, इन तमाम खबरों को जानेंगे विस्तार से। तो अगर आप भी इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल वाले बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कर अपना समर्थन जरूर दर्ज कीजिएगा। तो बढ़ते हैं बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है, जातीय गणना के सभी आंकड़े सार्वजनिक होंगे, नीतीश कुमार बोले बिहार पूरे देश में रोल मॉडल बनेगा। बिहार में जाति आधारित गणना के सभी सार्वजनिक किए जाएंगे। सीएम नीतीश कुमार ने शुक्रवार को यह घोषणा की। उन्होंने कहा कि बिहार की जातीय गणना, जातिगत सर्वे पूरे देश में रोल मॉडल बनेगा। राज्य में गणना का काम पूरा हो चुका है। प्रांगणों द्वारा इकट्ठा किए गए डाटा की पोर्टल पर एंट्री भी कर दी गई है। अब डाटा का विश्लेषण किया जा रहा है, इसके बाद रिपोर्ट तैयार की जाएगी। सीएम नीतीश ने कहा कि सभी आंकड़े को सरकार सार्वजनिक करेगी। इससे पहले भी कर्नाटक और राजस्थान में जातीय गणना हो चुकी है, लेकिन वहां आंकड़े सार्वजनिक नहीं किए गए थे। ऐसे में सीएम नीतीश ने शुक्रवार को पटना में मीडिया से बातचीत में कहा कि हम सबकी जाति आधारित गणना पूरे देश में रोल मॉडल बनेगी। अब तो कई राज्यों में इसकी मांग उठने लगी है। बिहार सरकार सभी आंकड़े को लोगों के सामने रखना चाहती है। सीएम ने कहा कि कुछ लोगों ने जाति आधारित गणना में रोड़े अड़ाने का काम किया, यही सभी को पता है कि बता दें कि अभी सुप्रीम कोर्ट में जातीय गणना पर रोक लगाने की मांग वाली याचिका विचाराधीन है। पटना हाई कोर्ट से इसे हरी झंडी दे चुकी है। ऐसे में बिहार से पहले राजस्थान और कर्नाटक में भी लोगों की जातीय गिनती गिनती गिनी जा चुकी है। ऐसे में 2011 की जनगणना के दौरान राजस्थान की तत्कालीन अशोक गहलोत सरकार ने लोगों के साथ उनकी जातियों का भी सामाजिक सर्वे की रिपोर्ट की थी, गिनती करवाई थी। हालांकि सरकार ने कभी इस आंकड़े को सार्वजनिक नहीं किए, सिर्फ आर्थिक और सामाजिक सर्वे का ही रिपोर्ट सार्वजनिक की है। इसी तरह कर्नाटक में भी 2014 और 15 में कांग्रेस की तत्कालीन सिद्धारमैया सरकार ने जातीय गणना करवाई थी। इस पर विवाद हुआ तो नाम बदलकर आर्थिक और सामाजिक सर्वे किया गया। 2017 में इसकी रिपोर्ट सरकार को सौंपी गई, मगर इसमें उसमें कई तरह की गड़बड़ियां सामने आई। इसके बाद सरकार ने इन सभी आंकड़े सार्वजनिक नहीं किए। ऐसे में इन, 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 इन्हीं को उदाहरण को देखते हुए यह कयास लगाया जा रहा था कि अगर बिहार में भी जातीय गणना के आंकड़े नीतीश सरकार के अनुरूप नहीं हुए तो उन्हें ही उन्हें भी दबा दिया जाएगा। हालांकि अब सीएम नीतीश कुमार ने इस इसके बारे में स्पष्ट कर दिया, सरकार सभी आंकड़ों को जनता के सामने रखेगी, इससे बिहार की जातिगत के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक स्थिति का पता चल सकेगा। ऐसे में इसको लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोग भी अपना राय विचार लिखकर कमेंट में बताएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर। अगर आप भी लालू यादव के समर्थक हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है और लालू यादव के समर्थक होंगे और इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लालू यादव जेल जाएंगे या नहीं, सुप्रीम कोर्ट से सीबीआई बोली बैडमिंटन खेल रहे हैं आरजेडी अध्यक्ष, सुनवाई टली। बताते चले आपको कि आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव चारा घोटाले में फिर से जेल जाएंगे या नहीं, इस पर संशय बरकरार है। जमानत रद्द कराने को लेकर सीबीआई द्वारा लगाई गई अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई अक्टूबर तक टाल दी गई है। सुनवाई की अगली तारीख अभी नहीं बताई गई है। शुक्रवार को इस मामले पर शीर्ष अदालत में सुनवाई हुई। किडनी ट्रांसप्लांट का हवाला देते हुए लालू यादव की ओर से सीबीआई की अर्जी का विरोध किया गया। इसके जवाब में जांच एजेंसी ने कहा कि लालू फिट हैं, वह बैडमिंटन खेल रहे हैं, उनकी जमानत रद्द की जाए। ऐसे में बता दें कि झारखंड हाईकोर्ट ने लालू को पिछले साल अप्रैल महीने में जमानत दी थी। उसके बाद से वह करीब तीन साल बाद जेल से रिहा हुए। सीबीआई ने इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। सुप्रीम कोर्ट में शुक्रवार को सुनवाई के दौरान लालू यादव की ओर से वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल ने पक्ष रखा। उन, उन्होंने स्वास्थ्य कारणों का हवाला देते हुए सीबीआई की अर्जी का विरोध किया। सिब्बल ने कहा कि लालू यादव को किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, ऐसे में उनकी जमानत रद्द कराने की आ, आ, मांग गलत है। इसके जवाब में सीबीआई की ओर से आप देखिए एसएससी ने कहा कि लालू यादव बैडमिंटन खेल रहे हैं, ऐसे में उनकी जमानत रद्द होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल इस मामले की सुनवाई को टाल दिया है। अगली सुनवाई आप देखिए बीस शिखर सम्मेलन के बाद अक्टूबर में होगी, तारीख अभी तय नहीं की गई है। ऐसे में इसको लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, कमेंट में अपना राय विचार लिखकर जरूर बताएगा। तो बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। आइए जानते हैं एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। इंडिया गठबंधन के संयोजक पर नीतीश ने काटी लालू की बात, जानिए क्या कहा। लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर बनाए गए विपक्ष दलों के इंडिया गठबंधन की मुंबई में 31 अगस्त और 1 सितंबर को बैठक होने वाली है। इस बैठक में संयोजक के नाम पर चर्चा की जाएगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्यों में अलग अलग संयोजक की खबर पर विराम लगाया है। उन्होंने कहा कि इसके बारे में बैठक बैठक में फैसला होगा, जिसके बाद सभी को जानकारी दे दी गई है कि सीएम नीतीश ने इस बयान के बाद अटकलें लगाई जा रही है कि इंडिया गठबंधन में कई नहीं बल्कि एक ही संयोजक होंगे। हालांकि पिछले दिनों लालू प्रसाद यादव ने राज्यों के आधार पर अलग अलग संयोजक बनाने के संकेत दिए थे। ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शुक्रवार को पटना में बीपी मंडल को श्रद्धांजलि दी। इसके बाद मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि 31 अगस्त को सभी विपक्षी दलों के नेता बैठक में शामिल होने मुंबई जाएंगे। वहीं 1 सितंबर को गठबंधन की बैठक होगी। सीएम नीतीश ने कई राज्यों में अलग अलग संयोजक बनाने की खबर पर विराम लगाया। उन्होंने कहा कि बैठक में जो फैसला होगा उसी की जानकारी दी जाएगी। बता दें कि लंबे समय से नीतीश कुमार के विपक्षी गठबंधन का संयोजक बनाए जाने की अटकलें लगाई जा रही है। पिछले दिनों आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से इंडिया गठबंधन के संयोजक को लेकर सवाल किया गया था। उन्होंने सीएम नीतीश का नाम तो नहीं लिया, लेकिन यह जरूर कहा कि कुछ राज्यों को मिलाकर अलग अलग ग्रुप में संयोजक बनाए जा सकते हैं। फिर यह कयास लगाया जाने लगा कि इंडिया के एक से ज्यादा संयोजक होंगे। हालांकि इस पर अंतिम फैसला रक्षाबंधन के बाद मुंबई में होने वाले विपक्षी दलों की बैठक में होगी। ऐसे में क्या बड़ी खबर आती है बताएंगे आपको अगली वीडियो के माध्यम से। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर। आए जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। पटना समेत कई जिलों में भारी बारिश, आज भी मौसम विभाग का ऑरेंज और येलो अलर्ट, जानिए विस्तार से। बिहार में मानसून की सक्रियता के चलते कई जिलों में भारी बारिश हो रही है। राजधानी पटना समेत अन्य इलाकों में बीते 24 घंटे के भीतर झमझमाती हुई बारिश हुई। इसके इससे कई जगहों पर जल जमाव की स्थिति बन गई है। पटना सहित प्रदेश के अधिकतर जिलों में शुक्रवार को भी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने राज्य सरकार राज्य के 15 जिलों में भारी बारिश को लेकर ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया है, लेकिन पिछले तीन दिनों के मुकाबले शुक्रवार को कम बारिश की संभावनाएं जताई गई है। वैसे शनिवार से राज्य में फिर बारिश की गतिविधियां में कमी आएगी। मौसम विभाग के पूर्व अनुमान के मुताबिक शुक्रवार को पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर, मधुबनी और दरभंगा जिले में अति भारी बारिश की आशंका है। इन जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सारण, वैशाली, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, पूर्णिया और अररिया जिले में भारी बारिश की चेतावनी है। अन्य जिलों में भी वज्रपात और बूंदाबांदी की स्थिति बनी रहेगी। ऐसे में आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं, आपके यहाँ मौसम कैसा हुआ है, इन तमाम चीज़ों की जानकारी कॉमेंट में आप लोग भी लिखकर जरूर दीजिएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। बता दें चलिए इस खबर को भी विस्तार से। नीतीश ने टाला राजभवन से टकराव, वीसी की नियुक्ति का विज्ञापन सरकार ने वापस लिया, राज्यपाल ही करेंगे तैनाती। जी हां, बता दें चलिए आपको इस खबर को विस्तार से। बिहार के विश्वविद्यालयों में कुलपतियों की नियुक्ति पर राज्यपाल और नीतीश सरकार के बीच विवाद खत्म हो गया। सीएम नीतीश कुमार ने आगे बढ़कर राजभवन से टकराव को टाला है। उन्होंने हाल ही में राजभवन जाकर राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मुलाकात की थी। दोनों के बीच वीसी नियुक्ति विवाद पर विस्तार से चर्चा हुई। शिक्षा विभाग ने शुक्रवार को पांच यूनिवर्सिटी में वीसी नियुक्ति करने का विज्ञापन वापस ले लिया। अब वीसी की नियुक्ति राज्यपाल ही करेंगे। जी हां, आप बता दें कि दरअसल शिक्षा विभाग ने बीते सोमवार को राज्य के पांच विश्वविद्यालयों में वीसी की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किए थे। विभाग ने तेरह सितंबर तक आवेदन मांगा था, जबकि राज्य भवन पहले से वीसी नियुक्ति की प्रक्रिया कर रहा है। राज्य भवन पहले विज्ञापन जारी कर चुका था और 25 अगस्त को आवेदन की अंतिम तारीख है। दोनों ओर से एक ही तरह के पदों के लिए जारी विज्ञापन से सरकार और राज्य भवन के बीच टकराव की स्थिति पैदा हो गई। वहीं जो जिम्मेदार राजभवन द्वारा निकाली गई नियुक्ति के लिए आवेदन कर चुके हैं, वह भी कंफ्यूजन में पड़ गए। इसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बुधवार शाम राजभवन जाकर राज्यपाल राजेंद्र अल्केश से मिलकर दोनों के बीच करीब पंद्रह मिनट तक बात हुई। राजभवन की ओर से कहा गया कि राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच यूनिवर्सिटी से जुड़े मुद्दाओं पर बात और विचार हुए हैं। ऐसे में बता दें कि इससे पहले राजभवन ने शिक्षा विभाग के उस आदेश को भी रद्द कर दिया जिसमें बीआरसी बिहार विद्यालय के वीसी और प्रोवीसी का वेतन रोक दिया गया था। ऐसे में इसको लेकर अब नीतीश कुमार और राज्यपाल के बीच जो भी आप देख टकराव चल रहा था, ऐसे में इसको लेकर अब टकराव खत्म हो गया है और राज्यपाल ही करेंगे वीसी की तैनाती। यह बड़ी खबर आ रही है। ऐसे में इसको लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोग भी अपना राय विचार लिखकर कमेंट में जो बताएगा। ऐसे महत्वपूर्ण खबर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। वीडियो में आखिर तक बने आपको बहुत बहुत धन्यवाद।